तो है गाइस मैं रावल और आप देख रहे हैं है भुगुरू क्रेटिव चेनल तो आज आप सभी को 5 बोल्ट वाला चार्डर बना करके दिखाऊंगा जिसे आप बेटरी को चार्ज कर सकते हो तो आप इस वीडियो को जरूर देखना इसमें मैं आपको 5 बोल्ट का चार्डर गहर पर बना करके दिखाऊंगा वो भी काफी आसाने से तो आप चलिए वीडियो पर चलते हैं तो गाइस तो सबसे पैदा है एक 5 बोल्ट का चार्डर कीट चाहिए यह देखिए यह मेरे पास 5 बोल्ट का चार्डर कीट है यह आपको मार्केट में बहुत असानी से मिल जाएगी तो हमें एक यह ले लेना है तो आप देख सकते हो यह दोनों हमारी इन्पुट वाली पीन है और यहाँ पर हमारी यह दोनों पीन आउटपुट के लिए बनी है तो मैं आपको इसे चार्ज करके दिखाऊंगा और इसे मर्टी मीटर से चेक करके भी दिखाऊंगा कि यह कितनी आउटपुट देती है तो सबसे पहले हमें इसे सॉल्डरिंग कर लेना है तो सॉल्डरिंग के लिए आप कॉपर वायर लेना क्योंकि कॉपर वायर जल्दी जलती नहीं है और यह सोट भी नहीं होती है जल्दी तो हमें इसे सॉल्डरिंग कर लेना है इन दोनों पीन में तो मैं दोनों पिन को सोल्डिंग करता हूँ तो हमें इन दोनों वायर में सोल्डरिंग कर देना है तो यह पिंक वाला वायर हमारा पोजिटिव है तो मैं इसे यहां पर लगाऊंगा आप देख सकते हो यहां पर और दूसरा वायर यहां पर लगाना है नेगेटिव का तो मैं इसे सोल्डरिंग करता हूँ हुआ ये और मने पूजिटिव को इंः कर लिया है आप मैं नेगिटिव को भी कर लिता हूं कि ऑथो गाइस मैंने इछ ये स्वारीच कर लिया है तो अब मैं इसे इस प्लेट में छिपका लता हूं कागेश तुक्ड़े में क्योंकि अगर यह नीचे वाली प्लेट अगर जमीन में अगर टच करती है तो यह पूरी जमीन में लाइन को फ्लो कर देगी तो मैं इसे इसमें गुलुगन से चिपकाजता हूं कुछ इस तरह से तो हमने अब इसे चिपका दिया है तो चलिए अब मैं इसे टेस्ट करके दिखाता हूं तो यह हमारा पला गुला वायर है यह देख सकते हो इसमें हमें 220 फोल्ट इन्पूट देना है और यह हमारी आउट्पूट वाली वायर है तो मैं इससे आपको मल्टिमेटर में चेक करके दिखाता हूं तो यह मेरी मल्टिमेटर है तो मैं इसे निकाल लेता हूं तो मैं सबसे पहले मल्टिमेटर को लगा लेता हूं तो मैंने अब इसे लगा लिया है तो आप मैं आपको इसे चेक करके दिखाता हूं यह पला गया मैं इसे लगाता हूं बोल्ट में तो आप मैं switch को on करता हूं मैंने इसे on कर दिया है आप देख सकते हो वह हमारी start हो गई है तो यहां देखिए यह 5 बोल्ट और पुट सो कर रहा है मैं फिर से इसे off करके दिखाता हूं यह देखिए अब मैं इसे on करता हूं तो आप लोगों देखा कि इस तरह से मैंने इसे बनाया तो मैं आपको इससे light को भी चेक करके दिखाता हूं तो यह मेरे पास पांच बोल्ट का LED बाल्ब है तो मैं इससे भी आपको जला करके दिखाता हूं तो यह देखिए मैंने इससे यह आपको light को ओन करके भी दिखाया है तो आप इसे काफी आसान तरीके से पांच बोल्ट का चार्जर बना सकते हो ताप इसे जरूर बनाईएगा तो गाइस वीडियो बनाने में काफी मैनत लगती है तो गर वीडियो का अच्छा लगता है तो वीडियो को like जरूर कर दे इससे मुझे थोड़ी सी motivation मिल जाएगी और मैं ऐसे वीडियो लाता रहूंगा अगर आप हमारे चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करते ही और नोटिफिकेसनल को भी ओन कर देना और वीडियो काईसा लगाई है मुझे कमेंट में जरूर बताएगा तो मैं मीनो काईस के नेक्स वीडियो में थब तक लिए जैहें